Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोगों का बेसिक सिलाई कोर्स चल रहा है, जिसमें हम लोगों ने इस ब्लाउज़ की, ये full sleeves blouse की कटिंग हम लोगों ने पिछली वाली क्लास में देखा था। आज हम लोग उसी ब्लाउज़ की सिलाई सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर जितने भी पार्ट हमने कट किया था, सारे पार्ट हमें निकाल देना है। सिर्फ यहाँ पर अभी हम अपना फ्रंट पार्ट ले लेंगे। तो सबसे पहले हमें अपना फ्रंट पार्ट तैयार करना है। तो ये हमने यहाँ पर रख लिया। तो देख सकते हो इस तरह से एक एक पार्ट अब हम यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो ये है हमारा एक पार्ट फ्रंट पार्ट का। और बस यहाँ पर सबसे पहले अपने टक्स कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले नीचे वाला टक्स करेंगे कंप्लीट, तो इसको इस तरह से सिलाई लगाएंगे। तो इसका वो मैंने डिटेल में आपको पहले ही क्लास में बता दिया है कि किस तरह से लगाना होता है। अब सेम तरीके से हम बाकी के बचे हुए तीनों टक्स भी कंप्लीट कर लेंगे, जैसे हमने नीचे वाला टक्स कंप्लीट करा है। तो बस हम यहाँ पर तीनों टक्स कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर चारों टक्स बना के कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हो। अब हम यहाँ पर अपनी बेल्ट जोड़ेंगे। तो बेल्ट कैसे जोड़ेंगे, तो जैसे हमने यहाँ पर बेल्ट को गोलाई पे कट किया है, वैसे ही गोलाई पे यहाँ पर हम अपनी बेल्ट को जोड़ेंगे। तो बस यहाँ पर हाफ इंच थोड़ा सा आगे की साइड को ये कोना निकालते हुए यहाँ पर हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए बाहर की साइड यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम ये सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिए हैं, देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा ऐसे ओपन करेंगे, सीधे साइड से हम ऊपर से बिल्कुल सेंटर मतलब सिलाई के ऊपर से ही सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ सिलाई लगा दिया। अब आगे की साइड जो कोना निकला हुआ है उसे हमें कट कर देना है। तो ये हो गया हमारा एक पार्ट कंप्लीट। अब जैसे हमने ये वाला पार्ट कंप्लीट करा है, सेम ऐसे ही दूसरा पार्ट भी हमें कंप्लीट कर लेना है। तो दोनों पार्ट हमने सेम तरीके से कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हो। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर हुक पट्टी, आई पट्टी, जो भी घटवा पट्टी बढ़ुआ पट्टी लगानी है, बटन या फिर जो भी हुक लगा हुआ आप, तो उसी हिसाब से यहाँ पर आप घटवा पट्टी बढ़ुआ पट्टी लगाइएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बढ़ुआ पट्टी लगा रहे हैं। तो आपको ये देख लेना है, मैंने पहले ही बता दिया है, सारा कुछ क्लियर कर दिया है कि किधर साइड घटवा पट्टी लगती है और किधर साइड बढ़ुआ पट्टी पहले ही क्लास में, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इधर साइड को मार्जिन को अपने पट्टी की साइड को करेंगे और आगे से इतना फोल्ड करेंगे। इसको हम फिर से इस तरह से फोल्ड करेंगे, यानी कि इसको हम एक इंच बाहर की साइड को निकाल के रखेंगे और ऊपर से हम यहाँ पर फिर से सिलाई लगा देंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो देख सकते हो इस तरह से ये हमारी बढ़ुआ पट्टी बनके रेडी हो चुकी है। ऊपर की साइड जो भी हमारा एक्स्ट्रा वाला फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। अब हमने यहाँ पर अपनी बढ़ुआ पट्टी कंप्लीट कर लिया है। घटवा पट्टी लगाएंगे तो यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेना है। ये हमने सिलाई लगाया। अब इसके बाद इसको पूरा ओपन करेंगे, जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे और फिर से इसको अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद इसको हम पूरा अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे। इसको हम बाहर की साइड बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे। और बस यहाँ पर अब हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे और फिर बाद में इसमें तुरपाई करनी होती है, फिर ये सिलाई हम खोल देते हैं, इसलिए बड़ी बखिया से सिलाई लगाते हैं, ठीक है।
तो ये हमारी घटवा पट्टी और बढ़वा पट्टी दोनों लग चुकी हैं, तो देख सकते हो इधर साइड, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, अपनी घटवा पट्टी को बढ़वा पट्टी के ऊपर रखेंगे, इस तरह से बराबर से मिलाएंगे ऊपर से गले को, और बस यहाँ पर इसे पिन से सिक्योर कर देंगे, क्योंकि मतलब हमें फिटिंग लगानी होगी तो पिन से सिक्योर रहेगा तो ज़्यादा आसानी रहेगी। ये हो गया हमारा फ्रंट पार्ट। अब यहाँ पर हम बैक पार्ट ले लेंगे। तो यहाँ पर अपना सबसे पहले बैक पार्ट का डॉट कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरह से पकड़ा और यहाँ पर सिलाई लगा लिया, इस तरह से ये सिलाई लगा लिया है, देख सकते हो। सेम तरीके से हम दूसरा वाला डॉट भी कंप्लीट कर लेंगे, जैसे हमने इसको कंप्लीट करा है तो इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हमारा डॉट भी कंप्लीट हो चुका है दोनों साइड का। अब हम इसको क्या करेंगे, सीधा करके रखेंगे अपने बैक पार्ट को, देख सकते हो जैसे हमने यहाँ पर इस तरह से रख लिया और जो हमने फ्रंट पार्ट तैयार किया था उसको इस तरह से रखेंगे तो सीधा साइड अंदर की साइड को रहेगा और उल्टा साइड ऊपर की साइड को, यानी कि दोनों का सीधा अंदर रखना है और दोनों का उल्टा बाहर की साइड रखना है, जिससे हमारा मार्जिन दोनों का बाहर की साइड आए, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक वो हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे शोल्डर पर। सेम तरीके से दूसरा वाला शोल्डर भी जोड़ लेंगे। तो जैसे हमने उधर सिलाई लगाई तो डबल सिलाई ज़रूर लगा देना है। ये हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। अब हम इसको अच्छे से बराबर से रखेंगे, ऊपर कमर का नाप, वो सीने का नाप डालेंगे और नीचे कमर का। तो जो भी आपका सीना है उसका दूसरा भाग करके यहाँ पर निशान डाल दीजिएगा सेम दोनों साइड। तो बस इस तरह से यहाँ पर हमने निशान डाल दिया। अब इसके बाद नीचे की साइड कमर का भी निशान डाल देंगे। तो बस यहाँ पर हमने कमर का भी निशान डाल देना है। और फिर इसके बाद जो हमने सीने का नाप डाला है और कमर का नाप दोनों को मिलाते हुए यहाँ पर एक लाइन खींच देनी है। इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। और बस अब हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पर लाइन खींची है ना उसी के ऊपर से सिलाई लगा देनी है। तो बस यहाँ पर ये हमने सिलाई लगा दिया। अब जो हमारा फ्रंट पार्ट में जो नीचे की साइड हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा वाला फैब्रिक है उसे बराबर से कट कर देना है ऊपर की साइड से। ये हमने कट करा और इसको कट करने के बाद जो हमारा बैक पार्ट का कपड़ा बचा एक्स्ट्रा वाला है उसे ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे, जिससे कि हमारा जो कटे हुए कपड़े हैं वो अंदर की साइड को चले जाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर अपनी फिटिंग कंप्लीट कर ली है। सेम तरीके से दूसरे साइड भी फिटिंग कंप्लीट कर लेंगे। तो बस यहाँ पर भी हम सेम तरीके से फिटिंग कंप्लीट कर लेते हैं। तो देख सकते हो इस तरह से हमने दोनों साइड फिटिंग कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपनी स्लीव्स लगाएंगे। तो स्लीव्स लगाने के लिए सबसे पहले हमें अपनी स्लीव्स ले लेनी है। तो जो हमारा सीधा साइड है, जो full sleeves थी ना ये, तो इसको हम आगे की साइड से बॉटम इसका फोल्ड करेंगे इस तरह से और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने फोल्ड करा और ऊपर से सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ सिलाई लगा दिया और एक बिल्कुल साइड से बाहर की साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ दो सिलाई लगा दी है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से ये फोल्ड करा और यहाँ से यहाँ तक हमने फिटिंग डाल दी है और फिर यहाँ तक एक लाइन खींच लिया है, ठीक है, इस तरह से तिरछे में।
अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया है, देख सकते हो। सेम तरीके से दूसरे वाले पार्ट में भी हमने दूसरी वाली स्लीव्स में भी सिलाई लगा लिया है। अब हम इन स्लीव्स को सीधी करके ले लेंगे। तो इस तरह से हमने अपनी स्लीव्स को सीधी करके ले लिया है। अब क्या करेंगे, जो ब्लाउज़ हमने उल्टा करके मतलब ब्लाउज़ जो तैयार करके रखा है, लेकिन ब्लाउज़ को उल्टा करके लेना और स्लीव्स को सीधी करके लेनी है। अब देखो जो हाफ इंच हमारा डाउन है तो वो ऊपर की साइड को रहेगा, तो ये स्लीव्स हमारी इधर की है और ये वाली स्लीव्स इधर की है। ऊपर की साइड हमारा डाउन रहेगा और नीचे की साइड फिटिंग रहेगी। तो ये स्लीव्स इधर की हुई और ये स्लीव्स इधर की हुई। तो चलो अब हम यहाँ पर अपनी स्लीव्स लगाना सीखेंगे। तो कैसे लगाएंगे, तो जो हमने स्लीव्स लिया हुआ है इसको हम अंदर अपने आर्म होल के अंदर ऐसे डालेंगे। डालने के बाद दोनों की गोलाई नापेंगे तो दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। तो इस तरह से देख सकते हो दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर है। अब हम यहाँ पर सिलाई कैसे डालेंगे, तो देखो स्लीव्स की फिटिंग और ब्लाउज़ की फिटिंग दोनों को मिलाना है। इस तरह से मिलाने के बाद देखो यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे सिलाई लगाना है। तो देखो मैं आपको यहाँ पर एक बार दिखा देती हूँ कि कैसे सिलाई लगेगी। इस तरह से पूरे दोनों कपड़े को मिलाते जाना है और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए बाहर की साइड को रखते हुए सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर देखो पूरी गोलाई बिल्कुल बराबर आनी चाहिए, पकड़ के मिलाते जाना है तो जिससे कि हमें पता भी चल जाएगा कि गोलाई बराबर है या नहीं। तो देखो अब फिर से हमारी फिटिंग पे फिटिंग आके मिल चुकी है, देख सकते हो इस तरह से, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर सिलाई कैसे लगाएंगे तो चलो वो सीखते हैं। तो जो हमारा मार फिटिंग है ना, फिटिंग स्लीव्स वाला फिटिंग और ब्लाउज़ वाला फिटिंग, दोनों फिटिंग को बिल्कुल बराबर से मिलाना है। और जो हमारा मार्जिन है, ब्लाउज़ वाला मार्जिन है, उसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को, ब्लाउज़ के फ्रंट पार्ट की साइड को ऐसे तीरा बना के फोल्ड करेंगे और, और उंगली से ऐसे दबा के रखेंगे। अब जो हमारा ब्लाउज़ वाला मार्जिन है उसको उसके अपोजिट साइड तीरा बना के ऐसे फोल्ड करेंगे। अब ये हमने यहाँ पर फोल्ड करा। अब हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा के पूरे में कंप्लीट कर लेते हैं। तो देख सकते हो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगानी होती है। तो बस यहाँ पर मैं पूरे में सिलाई लगा लेती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लिया है। अब मैं इसको पूरा सीधा कर लेती हूँ। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर अपनी स्लीव्स लगा के कंप्लीट करा। सेम तरीके से मैंने दूसरे साइड भी स्लीव्स लगा लिया है। अब हम यहाँ पर नीचे का बॉटम फोल्ड करेंगे तो इसको पहले हम बराबर से कट करेंगे। अगर छोटा बड़ा है फ्रंट पार्ट बैक पार्ट थोड़ा भी इधर उधर है तो हल्का सा नीचे से बराबर कर लेंगे कट करके। तो बस यहाँ पर हम इसे बराबर कर लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने इसे बराबर कर लिया है। अब इसके बाद जो हमारा मार्जिन है उसको दोनों को साइड का फ्रंट पार्ट की साइड को ही रखेंगे और बस यहाँ पर नीचे की साइड से पहले हाफ इंच के लगभग फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर से इसको हाफ इंच अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगाएंगे क्योंकि नीचे की साइड तुरपाई करनी होती है। तो बस यहाँ पर हमने ये सिलाई भी लगा के कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हो।
अब इसके बाद यहाँ पर हम क्या गला अपना तैयार करेंगे, तो गले पे पाइपिंग कैसे लगानी है चलो वो सीख लेते हैं। तो जो हमने औरेब पट्टी कट किया था ना ब्लाउज़ की कटिंग करते समय, तो बस इस तरह से औरेब में ही इसको जोड़ना है। इस तरह से हमने इसको मिलाया और यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए इसे सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से ये हमारी पट्टी औरेब में ही जुड़ चुकी है, ठीक है। अब सेम तरीके से आगे की भी पट्टियाँ हम जोड़ लेंगे, जितनी भी हमें पट्टियों की ज़रूरत पड़ेगी। तो जैसे पता है आपको बैक पार्ट में हमारा छोटा सा गला है तो ज़्यादा पट्टियों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इस तीन पट्टियों में हमें आराम से हो जाएगा, छोटी छोटी सी पट्टियाँ हैं। अब हम इसको इस तरह से डबल फोल्ड करके लेंगे। तो देखो इसको हमने फोल्ड करा, आगे से जो भी हमारा फैब्रिक बराबर नहीं हो उसे बराबर से कट कर देना है। ये हमने कट करा और जो आगे से पट्टी है इसको हम अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर से इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और बस अब हम इस पट्टी को अपने गले पे रख के सिलाई लगाएंगे। तो बस यहाँ पर अपने गले पे इस तरह से रखना है और यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरे गले पे सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेना है, मतलब इस पट्टी को गले पे जोड़ देना है। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये सिलाई लगाया, जो भी एक्स्ट्रा की पट्टी है कट कर देना है, जो भी एक्स्ट्रा फिर आगे की साइड से फोल्ड करना है, सिलाई लगाना है। और यहाँ पर जहाँ पर हमने जॉइंट लगाया था वहाँ पर हमने अच्छे फिनिशिंग के साथ में कटिंग कर लिया है। अब हमारा मार्जिन पट्टी की साइड को रखना है, यहाँ पर एक रोल तैयार करना है, पाइपिंग बनानी है और बस यहाँ पर ऊपर से अब हम सिलाई लगाएंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेते हैं ऊपर से। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने पूरे में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। तो देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ में हमारी पाइपिंग बन के रेडी हो चुकी है। ये हमारी पूरी पाइपिंग, पूरा ब्लाउज़ बन के रेडी हो गया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।